चलो यार आगे बढ़ते हैं अपने S C M two point O course में। और पिछले VIDEO में हम लोगों ने देखा था पूरा project का ओवरव्यू देखा था कि एक्चुअली हम लोग क्या बनाने वाले हैं, क्या फीचर्स होने वाले हैं एंड सारी चीज़ मैंने समझाई। तो अगर आपने ये वाली VIDEO नहीं देखी तो आप ये वाली VIDEO जा करके देख लीजिए। और मैं तो कहूँगा यार इस पूरे प्लेलिस्ट को बुकमार्क कर लीजिए जिससे आप डायरेक्टली एक्सेस कर सको। अब हम लोग इस VIDEO के अंदर अपना project सेटअप करने वाले हैं एंड project सेटअप करेंगे तो वहाँ पे बहुत सारे लोग STS यूज़ कर रहे होंगे, ide, बहुत सारे लोग IntelliJ यूज़ कर रहे होंगे, बहुत सारे लोग VSCode पे भी काम करना चाहेंगे। तो इस VIDEO के अंदर मैं तीनों चीज़ पे बताऊंगा कैसे आप VSCode अगर आप यूज़ करना चाह रहे हो तो VSCode use करो, कैसे आप STS use करना चाह रहे हो तो STS use कर लो, एंड अगर आप IntelliJ use करना चाह रहे हो तो कैसे IntelliJ use कर सकते हो। चलो भाई, तो हम यहाँ पे हम लोग सबसे पहले चलेंगे, वेबसाइट ओपन करेंगे स्प्रिंग इनिशियलाइजर, क्योंकि हम लोग spring boot का project बना रहे हैं तो ऑब्वियसली बात है स्प्रिंग इनिशियलाइजर सबसे बढ़िया चीज़ है, ठीक है। बाकी आप ide को डायरेक्टली यूज़ कर सकते प्रोजेक्ट्स को बनाने के लिए, बट मैं तो स्प्रिंग इनिशियलाइजर यूज़ करूंगा, वहां से project को क्रिएट कर लूंगा एंड उसके बाद हम जिस भी ide से ओपन करना चाह रहे हैं उस ide से अपने project को ओपन कर लेंगे। तो हम स्प्रिंग इस वाली वेबसाइट पे स्प्रिंग इनिशियलाइजर पे जाएंगे, क्लिक कर लेंगे भाई एंड हमारी वेबसाइट ओपन हो जाएगी। ये देखिए, ये पूरा हमें सब चीज़ प्रोवाइड करेगी कि भाई हम अपने ऑप्शंस दे दें एंड बेस्ड ऑन उन ऑप्शंस हमारा project क्रिएट हो जाएगा, जिप बन के डाउनलोड हो जाएगा, फिर हम लोग उसको यूज़ कर सकते हैं अपने अपने ide के अंदर। तो अब एक एक करके मैं आपको गाइड करता हूँ, बताता हूँ। सबसे पहले हमें project then language, तो हम जो project मैनेजमेंट टूल यूज़ करेंगे वो मेवन यूज़ करेंगे। अगर आप फैमिलियर हो ग्रेडल से तो आप ग्रेडल भी यूज़ कर सकते हो, अगर आप एंड्रॉयड डेवलपमेंट पहले कर चुके हो, या फिर अगर आप बाकी ग्रेडल के प्रोजेक्ट्स बना चुके हो तो आप ग्रेडल यूज़ कर सकते हो, बट मैं ज़्यादातर काम करता हूँ मेवन, तो मेवन मैं चूज़ करूँगा। साथ ही साथ में हम जो लैंग्वेज यूज़ करेंगे वो जावा यूज़ करेंगे। अगर आप चाहते हो तो आप कोटलिन यूज़ कर सकते हो, ग्रूवी भी यूज़ कर सकते हो, टोटली डिपेंड कि आप क्या यूज़ करना चाहते हो। जो spring boot का वर्जन है वो मैं लेटेस्ट वर्जन यूज़ करूंगा 3.2.5 जो स्टेबल वर्जन है, एंड जो स्नैपशॉट वर्जन है उसको मैं नहीं यूज़ करूंगा क्योंकि ये ये डेवलपमेंट में होते हैं। तो अभी जब मैं ये VIDEO बना रहा हूँ तब 3.2.5 वाला वर्जन है स्टेबल, इसी इसी को मैं यूज़ करूंगा। हो सकता है आप फ्यूचर में VIDEO देख रहे हो तो यहाँ पे नया वर्जन आ जाएगा, तो आप नया वर्जन चूज़ करिएगा। अगर 3.2.5 नहीं दिख रहा है तो आप नया चूज़ कर लीजिएगा, बाकी प्रोसेस सारा प्रोसेस सेम होगा, तो आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। अगर आप if you want तो आप पुराना वर्जन भी यूज़ कर यूज़ कर सकते हो। जैसे भाई कोई अगर चाहता है कि हम 3.1.11 यूज़ करें तो 3.1.11 पे सेलेक्ट करिए, इतना सिंपल है। एंड लेकिन हम 3.2.5 पे। देन हमसे हमसे ये कुछ project का मेटा डेटा मांग रहा है, that means project के बारे में। सबसे पहले ग्रुप आईडी मांग रहा है, तो ग्रुप आईडी बेसिकली आपकी एक्चुअली project आईडी होती है कि जब हम अपने project को मेवन रिपोजिटरी या इंटरनेट पर डालेंगे तो इसका यूनिक नेम क्या होगा। तो ये ऐसा समझ लो, समझाने के लिए मैं बता रहा हूँ कि ग्रुप आईडी एक्चुअली कुछ सिमिलर टू पैकेज होता है। तो यहाँ पे हम डाल देंगे com dot S C M, बस com dot S C M डाल देंगे। एंड uh, क्योंकि ये जो ग्रुप आईडी होती है वो यूनिकली आइडेंटिफाई करती है हमारे पूरे project को। अगर हम मेवन रिपोजिटरी वगैरह पर, अगर मेवन के ऑफिशियल वेबसाइट पे अपने project को अपलोड करेंगे तो इसका नाम रखने का भी एक स्टैंडर्ड होता है। आपको क्या करना है, आपकी जो वेबसाइट है या डोमेन नेम है उस डोमेन नेम का उल्टा कर दीजिएगा। जैसे हमारी वेबसाइट का नाम है S C M dot com, तो हम कॉम डॉट एस सी एम रख देंगे यहाँ पे। तो ये एक्चुअली एक स्टैंडर्ड तरीका होता है कि क्योंकि हमारे पास एस जो डोमेन है वो हमारा खुद का डोमेन होगा, तो अगर हम उसको उल्टा कर दें कॉम डॉट एस तो डोमेन तो हमारे पास है, तो ये नाम हमारे पास ही होगा। ये छोटा सा मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया कि एक्चुअली ग्रुप आईडी का मतलब क्या होता है, इसको कैसे रखते हैं ज़्यादा स्टैंडर्ड। अभी के लिए क्योंकि हम लोकली बना रहे हैं प्रोजेक्ट्स को, इसको डिप्लॉय तो करना नहीं प्रोडक्शन में, तो हम इसका नाम कुछ भी रख सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। देन आर्टिफैक्ट आईडी में हम क्या करेंगे यहाँ पे, तो artifact ID is similar to project name, तो हम यहाँ पे नाम दे देंगे S C M, S C M two point O या टू पॉइंट ओ दे देंगे, S C M two point one. S C M का सिंपली मतलब होता है Smart Contact Manager, अगर आपको नहीं पता तो आप समझ लीजिए। मैं बहुत बार पूरे प्रोजेक्ट में S C M S C M use करूंगा, तो आप ध्यान दीजिएगा। देन यहाँ पे लिख देते हैं दस, डिस्क्रिप्शन लिखना है कुछ, तो project for storing and managing contacts on cloud. Cloud package name again मैं com dot S C M ही यूज़ करूंगा पैकेज का नाम, एंड पैकेजिंग में जार यूज़ करूंगा। क्यों? क्योंकि हम लोग spring boot का एप्लीकेशन बना रहे हैं, तो यहाँ पे हम जार यूज़ करेंगे। जो पैकेज होगा हमारा एप्लीकेशन वो जार फाइल में ही पैकेज होगा। अच्छा, ये सारे ऑप्शंस अगर आपको लग रहा है कि एक ही बार मुझे देना है तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं, आप बाद में भी जाकर के इन ऑप्शंस को चेंज कर सकते हो, मैं आपको बताऊंगा। नेक्स्ट हम यहाँ पे आएंगे एंड जावा का वर्जन इंपॉर्टेंट हम चूज कर लेंगे। देखिए कैसे, इंपॉर्टेंट का मतलब है कि ये वर्जन ध्यान से चूज करिएगा। हमारे पास तीन ऑप्शन आ रहे हैं, 17, 21 एंड 22। तो अभी मैं 21 वाला वर्जन यूज करूंगा जो कि लेटेस्ट, लेटेस्ट वर्जन है हमारे पास। अच्छा, जब मैं ये वीडियो बना रहा हूँ तो हमारे पास 22 भी आ चुका है, बट अभी मैं 21 यूज कर रहा हूँ। इसमें से आप कोई भी वर्जन यूज कर सकते हो। spring boot जो है वो इन जावा वर्जन के साथ कंपेटेबल होना चाहिए। तो अभी जो हमारा लेटेस्ट 3.2 वाला जो spring boot है वो जावा 21 के साथ कंपेटेबल है। इवन 17 भी आप यूज़ कर सकते हो, बट स्प्रिंग 3 के साथ 17 मिनिमम वर्जन है, मतलब आप पुराना वर्जन जावा का नहीं यूज़ कर सकते स्प्रिंग 3 के साथ, spring boot 3 के साथ। तो 17 चूज करो चाहे 21 यूज़ करो, मैंने 21 चूज कर लिया। अब इंपॉर्टेंट बात है कि इसके अंदर कौन कौन सी dependencies हम लोग ऐड करेंगे। तो dependencies ऐड करने के लिए हम लोग क्या करेंगे, मैंने यहाँ पे बना रखा है, मैं आपको बताऊंगा, कई सारी dependencies यूज़ करने वाले हैं हम लोग, बट इन सारी dependencies को आपको एक साथ नहीं ऐड कर लेना है, ठीक है। कुछ dependencies अभी ऐड करेंगे, कुछ dependencies जब जरूरत पड़ेगी तब ऐड करेंगे, क्योंकि देखो spring boot auto configuration framework है, अपने आप से बहुत सारी चीज़ें ऑटोमेटिक सबसे सेटअप कर देता है। तो अगर कोई चीज़ हम अभी ऐड कर लेंगे और हम ही सोचेंगे भाई हम काम बाद में करें, तो सेटअप तो पहले करेगा, तो उसको जो रिक्वायरमेंट होगी वो तुरंत मांगने की कोशिश करेगा और तुरंत हम चीज़ें दे नहीं पाएंगे क्योंकि हम उसका काम बाद में करने वाले हैं। तो हम क्या करेंगे, कुछ चीज़ें तो हम अभी सेट कर लेंगे जो हमें ज़रूरत है, और कुछ चीज़ें जो ज़रूरत नहीं है उसको हम बाद में सेटअप करेंगे। तो ये जो पूरा नोट्स है मैं बनाऊंगा, इसमें सब चीज़ लिखता जाऊंगा, उसको मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगा। लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, वहां से आप जाकर के इस नोट्स की लिंक भी एक्सेस कर सकते हो। तो सबसे पहले चाहिए हमें वेब।
अब वेब की डिपेंडेंसी किस लिए होगी? वेब इज बेसिकली क्योंकि हमें वेब एप्लीकेशन बनाना है तो हमें रिक्वेस्ट को हैंडल करना होगा, प्रोसेस करना होगा, रिस्पॉन्स देना होगा, तो वो सब हम spring boot स्टार्टर वेब से करेंगे। तो सबसे पहले इंपॉर्टेंट डिपेंडेंसी हम लोग वेब को यहाँ पे ऐड करेंगे। कैसे? हम यहाँ पे आएंगे एंड अगेन ऐड डिपेंडेंसीज पे चलेंगे और यहाँ पे सर्च करेंगे स्प्रिंग वेब। ये देखिए स्प्रिंग वेब, स्प्रिंग वेब आ चुकी है। एंड अगर हम देखें तो इस पूरा इसके बारे में डिटेल भी देख सकते हैं। हम एक्सप्लोर पे जाएंगे एंड यहाँ पे आप देख सकते हो कि स्प्रिंग वेब मीन्स कि हम लोगों ने ये वाली डिपेंडेंसी ऐड की है, spring boot starter web, spring boot starter web. तो एक्चुअली मतलब कह सकते हो कि इसका नाम स्प्रिंग वेब है, लेकिन जो आर्टिफैक्ट आईडी है वो है spring boot स्टार्टर वेब और जो ग्रुप आईडी है वो O R G dot spring framework dot boot है। तो इससे आप पहचान सकते हो कौन सा हमने यहाँ पे आर्टिफैक्ट आईडी वाला प्रोजेक्ट यूज़ किया। तो बेसिकली ये नीचे वाला टेस्ट है, ये वाला हम लोगों ने ऐड किया, ये spring boot स्टार्टर वेब। तो इसको हम लोग कॉपी करेंगे एक बार, अगर आपकी ज़रूरत, आपको ज़रूरत है तो हम इसको यहाँ पे चिपका सकते हैं, spring boot starter web. Then, then हम क्या करेंगे, क्योंकि हमें क्या करना है गाइस, हमें जो एच टी एम एल जनरेट करना है वो सब हम अपने बैकएंड से ही जनरेट करेंगे। एंड बैकएंड से जब एच टी एम एल जनरेट होगा तो हमें एक टेम्पलेट इंजन चाहिए होगा। एक बार मैं पूरा प्रोसेस आपको समझाता हूँ। सपोज यहाँ पे, यहाँ पे हमारा क्लाइंट बैठा है। So this is actually a client, हम ये हमारा क्लाइंट है एंड ये हमारा अगर क्लाइंट है ना गाइस, तो हम लोग इसको थोड़ा सा ऐसा कर देते हैं। हाँ, ये हमारा क्लाइंट है एंड आई होप आपको दिख रहा हो। एंड हमारे पास सर्वर है, ये देखिए यहाँ पे spring boot का प्रोजेक्ट है। spring boot के पे हमारे पास पूरा कोड हमारे सर्वर पे चल रहा होगा। spring boot यहाँ पे बेसिकली spring boot हमारे सर्वर पे चल रहा होगा, तो मैं यहाँ पे सर्वर भी लिखना चाहूँगा। यहाँ पे जब कोई रिक्वेस्ट करेगा तो लेट सपोज कि एक ने यहाँ पे रिक्वेस्ट किया, ठीक है, एक बंदे ने यहाँ पे रिक्वेस्ट किया। अब जब ये रिक्वेस्ट किया है ना गाइस, तो आपको कुछ चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगा, यहाँ पे ध्यान से समझिएगा इस चीज़ को। अगर आप इस चीज़ को समझ गए तो काफ़ी चीज़ आप समझ जाओगे, ठीक है। सो मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि अगर कोई रिक्वेस्ट गई है यहाँ से, ठीक है, थोड़ा सा मैं इसको सही कर देता हूँ। हाँ, अगर यहाँ से रिक्वेस्ट गई है इन केस, और ये रिक्वेस्ट ऑब्वियसली बात है किसी ने यहाँ से की है, और ये रिक्वेस्ट गई है हमारे spring boot के प्रोजेक्ट पे, सर्वर पे गई, सर्वर पे हमारा spring boot का एप्लीकेशन चल रहा है, तो spring boot के एप्लीकेशन पे प्रोजेक्ट चला। अब प्रोसेसिंग कैसे होगी ये बात समझिएगा, प्रोसेसिंग होगी कैसे इस बात को आप समझिएगा। यहाँ पे जब हमारे spring boot project पे रिक्वेस्ट आएगी यहाँ पे, तो spring boot project रिक्वेस्ट को एक्सेप्ट कर लेगा। तो let's do that something like this, यहाँ पे ये रिक्वेस्ट को एक्सेप्ट कर लेगा एंड एक्सेप्ट करने के बाद इस रिक्वेस्ट को प्रोसेस की जाएगी। बहुत सारा काम यहाँ पे किया जाएगा जो रिक्वायर्ड है, आपने जो कोड लिखा होगा वो काम यहाँ पे किया जाएगा। If this request wants some data from the database, तो डेटाबेस से भी डेटा को एक्सेस कर सकता है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। यहाँ पे हमारा डेटाबेस है डीबी, तो डीबी से भी डेटा को बहुत आसानी से एक्सेस किया जा सकता है। डेटा यहाँ पे मिल गया। अब क्योंकि क्लाइंट मोस्टली हमारा ब्राउजर होगा, जैसे क्रोम है तो क्रोम हमारा क्लाइंट होगा, ब्राउजर होगा। अब मैं बहुत बता रहा हूँ क्रोम, आप ऐसा ना समझिए भाई कि सिर्फ क्रोम ही होगा, ब्राउजर कोई भी हो सकता है। आप फायरफॉक्स यूज़ कर सकते हो, आप फायरफॉक्स के साथ साथ आप ब्रेव यूज़ कर सकते हो, कोई भी ब्राउजर यूज़ कर सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। मतलब ब्राउजर होगा और ब्राउजर को समझ में आती है H T M L, H T M L.
अब यहाँ पे कोई फ्रंट एंड टेक्नोलॉजी के लिए हम फ्रेमवर्क तो यूज़ नहीं कर रहे हैं, React JS, Angular JS ये सब यूज़ नहीं कर रहे हैं। तो हमें क्या करना होगा, क्योंकि जो क्रोम है उसको समझ में आ रहा है क्या, उसको समझ में आ रहा है एचटीएमएल, तो हमें क्या करना होगा, एचटीएमएल को यहाँ से भेजना होगा। तो spring boot से हम वही काम करेंगे। पूरी प्रोसेसिंग यहाँ से यहाँ तक की हो गई, पूरी प्रोसेसिंग। हम क्या करेंगे, फाइनली लास्ट में हम एक पेज जनरेट करेंगे। This is actually HTML dynamic page. तो ये हमारा एचटीएमएल का डायनेमिक पेज होगा, HTML dynamic page, dynamic page. ये पेज जनरेट होगा एचटीएमएल का रिक्वेस्ट के बाद। रिक्वेस्ट प्रोसेस हो गई, दिस इज अ प्रोसेस, ये प्रोसेस हो गई, ये प्रोसेसिंग वाला स्टेट था। रिक्वेस्ट पहले एक्सेप्ट हुई, देन प्रोसेस हुई। प्रोसेस होने के बाद जो भी डेटा था वो डेटा अभी यहाँ पे है हमारे पास कॉन्टेक्स्ट के अंदर, रिक्वेस्ट कॉन्टेक्स्ट के अंदर। हमने यहाँ पे एचटीएमएल पेज जब जनरेट किया तब हम क्या करेंगे, इस वाले प्रोसेस जब रिक्वेस्ट हुई थी तो इस वाले कॉन्टेक्स्ट से जो डेटा हमें मिला था उस डेटा को यहाँ पे हम लोग पुट करेंगे अपने एचटीएमएल के अंदर। जो भी डायनेमिक एचटीएमएल आया हम लोग डेटा को पुट करेंगे। ये डायनेमिक डेटा यहाँ से जाएगा, डायनेमिक डेटा यहाँ से जाएगा, यहाँ से जाएगा एंड एचटीएमएल जनरेट होगी, लेकिन जो वैल्यूज होंगी वो डायनेमिक आ रही होंगी यहाँ से आपके जावा मेथड से spring boot एप्लीकेशन में जो आपने कंट्रोल लिखा उस कंट्रोलर से एचटीएमएल के अंदर डेटा जा रहा होगा। लेकिन ये सब काम करेंगे, ये सब काम करेंगे और ये सब काम करने के लिए हम लोग यहाँ पे टेम्पलेट इंजन यूज करते हैं। क्या यूज करते हैं? टेम्पलेट इंजन। टेम्पलेट इंजन यहाँ मैं लिख दे रहा हूँ, टेम्पलेट इंजन। ये सब काम करने के लिए हम लोग टेम्पलेट इंजन को यूज करते हैं और हम लोग यूज करेंगे थाइमलीफ टेम्पलेट इंजन, जो कि हमारी हेल्प करेगा। हमारे कह सकते हो कि हमारा जो डायनेमिक डेटा आ रहा होगा उस डायनेमिक डेटा को हमारे एचटीएमएल में पुट कर देगा। एंड देन ये सब हो जाने के बाद हम लोग अपने रिक्वेस्ट को, अपने रिक्वेस्ट को जो एक्सेप्ट किया था उसके रिस्पॉन्स में ये वाला पेज यहाँ से उठा के हम लोग अपने क्लाइंट को भेज देंगे। And this is actually our response. अब एचटीएमएल ही क्यों भेजा, क्योंकि अभी हम लोग यूज कर रहे हैं ब्राउजर, एंड ब्राउजर पे एचटीएमएल ही समझ में आएगी। तो एचटीएमएल के साथ साथ ऑब्वियसली बात है डिजाइनिंग के लिए सीएसएस भी हो सकती है, एंड जो कुछ डायनेमिक कंटेंट होगा या डायनेमिक काम करने के लिए फ्रंट एंड पे हम लोग जेएस भी लिख सकते हैं। तो ये सब का यहाँ पे कॉम्बिनेशन होगा। यहाँ पे एचटीएमएल हमने जनरेट किया होगा, सीएसएस जनरेट हो गया होगा एंड जेएस जनरेट किया होगा। इन सब का कॉम्बिनेशन हमारे रिस्पॉन्स में आ जाएगा और यहाँ पे ये पेज क्रोम पे जाएगा और Chrome is actually capable of showing या एग्जीक्यूटिंग योर एचटीएमएल। तो क्रोम इस पेज को दिखा देगा। तो इसलिए हमें यहाँ पे एक टेम्पलेट इंजन भी यूज़ करना पड़ेगा। तो ये चीज़ मैं समझा रहा था कि ये पूरा प्रोसेस होगा कि हम लोग बैकएंड से ही एचटीएमएल पेज जनरेट करेंगे। ये जो पेज हो रहा है वो बैकएंड से ही जनरेट हो रहा है। आई होप आपको मेरी बात समझ में आई। तो इसीलिए हम लोग को यहाँ पे थाइमलीफ का भी एक डिपेंडेंसी, थाइमलीफ की भी एक डिपेंडेंसी चाहिए होगी। तो हम लोग यहाँ पे आएंगे एंड अभी क्लोज करो थोड़ी देर के लिए, ऐड डिपेंडेंसी पे चलेंगे और यहाँ पे हम लोग यूज़ करेंगे थाइमलीफ।
उसके बाद हमें यहाँ पे चाहिए होगा डेटा जेपीए, ऑब्वियसली बात माइस्क्यूएल से रिलेटेड काम करने के लिए, क्योंकि हम डेटाबेस यूज़ करेंगे ना अपने प्रोजेक्ट के अंदर, तो हम लोग O R M tool use करेंगे डेटा जेपीए। तो हम यहाँ पे आएंगे एंड यहाँ पे यूज़ करेंगे data JPA, spring data JPA. तो एक्चुअली dependencies को आप सही से लिख सकते हो, मैंने सिर्फ डेटा जेपीए लिख दिया था, आप स्प्रिंग डेटा जेपीए कर सकते हो, ये तो आप समझ जाओगे, इतना तो आप समझदार हुई। तो हम स्प्रिंग डेटा जेपीए कर देंगे इसको। ओके, एंड थाइमलीफ को थाइमलीफ ही कर सकते हैं, जो नाम होगा आप यहाँ पे डाल सकते हो। नेक्स्ट, अगर हमें वैलिडेशन करना है तो हमें वैलिडेशन भी चाहिए होगा, तो हम ऑब्वियस बात जो फॉर्म जाएंगे उसको वैलिडेट करेंगे, तो हम लोग यहाँ पे आएंगे एंड यूज़ करेंगे validation, bean validation with Hibernate validator. तो हम लोग हाइबरनेट वैलिडेटर यूज़ करेंगे बीन को वैलिडेट करने के लिए। सो लेट्स सी, यहाँ पे लिख देते हैं ये एक्चुअली हाइबरनेट वैलिडेटर या बीन वैलिडेटर है, ठीक है। बस आपको यहाँ पे वैलिडेटर लिखना था एंड वैलिडेटर जब आप लिख दोगे तो आपके पास यहाँ पे ऐड हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट हम लोग ऐड करते हैं, अ, हमें चाहिए होगा सिक्योरिटी, तो सिक्योरिटी को अभी नहीं ऐड करेंगे, यहाँ पे मैं कुछ स्टार लगा देता हूँ, इसको हम लोग बाद में ऐड करेंगे स्प्रिंग सिक्योरिटी। तो लेट्स सी, हम यहाँ पे स्प्रिंग सिक्योरिटी को बाद में ऐड करेंगे, स्टार स्टार लगा दो कि हमने अभी ऐड नहीं किया। ओ ऑथ क्लाइंट भी हम लोग बाद में ऐड करेंगे जब हम लॉगिन बनाएंगे। एंड मॉडल मैपर ऐड कर सकते हैं, मॉडल मैपर की डिपेंडेंसी ऐड कर सकते हैं। कभी भी, कभी कभी हमें मॉडल्स को मैप करने की जरूरत होगी, एक ऑब्जेक्ट की वैल्यूज़ को दूसरे ऑब्जेक्ट में डालने की जरूरत पड़ेगी, तो हम लोग मॉडल मैपर की डिपेंडेंसी लगा सकते हैं, बट मैं बताऊंगा मेल की भी लगा सकते हैं, बट अभी नहीं लगाऊंगा, जब हमें मेल भेजना होगा तो हम लगाएंगे स्टार्टर मेल। एंड लम्बॉक की डिपेंडेंसी लगा सकते हैं, तो यहाँ पे आएंगे हम लोग यूज़ करेंगे लैम्बॉक, लैम्बॉक और क्या चाहिए भाई, ओके सो लैम्बॉक लगा लिया, लोम्बॉक, डेव टूल्स हम ले लेंगे, डेव टूल्स जिससे हमारा जो प्रोजेक्ट है वो थोड़ा सा लाइव रीलोड हो, तो डेव टूल्स ले लेंगे, spring dev tools, spring boot dev tools, और माइस्क्यूएल कनेक्ट कर लेंगे क्योंकि हमें माइस्क्यूएल यूज़ करना है। अगर आपके पास पोस्टग्रेस है, डेटाबेस यूज़ कर रहे हो तो पोस्टग्रेस का कनेक्टर लीजिएगा। तो अभी के लिए मैं माइस्क्यूएल ले लेता हूँ, तो यहाँ पे माइस्क्यूएल ड्राइवर, एंड अगर पोस्टग्रेस है तो आप पोस्टग्रेस का एसक्यूएल ड्राइवर ले लीजिएगा। ओके, इतनी dependencies हो गई, तो हमारे पास बची कौन सी, ये हो गया, ये हो गया, ये हो गया, स्टार्टर बची है ये, एंड ये भी, ये भी बची है। जब इसकी ज़रूरत होगी तो हम लेंगे, ठीक है, जब इसकी ज़रूरत होगी तो हम लोग लेंगे मॉडल मैपर की, अभी हम नहीं लेंगे। एंड स्टार्टर मेल भी जब हमें मेल भेजना होगा तब लेंगे। तो हमारे पास एक दो तीन चार dependencies हमने नहीं ऐड की, बाकी dependencies मैंने ऐड की। आप चाहो तो आप ऐड कर सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं एक ही बार में, बट, uh, मैं दिखाना चाहूँगा एक्चुअली कब किसकी ज़रूरत है, तब हम चीज़ों को ऐड करेंगे। अब हमारे पास बन गया प्रोजेक्ट, हमारे पास रेडी है dependencies, और मैं तो रिकमेंड करूँगा एक बार इसको एक्सप्लोर करके देख लीजिए जिससे आपको समझ में आ जाए। ये देखिए सारी dependencies आ चुकी, spring boot starter data JPA, spring boot starter Thymeleaf, spring boot starter validation, spring boot starter web. अब फाइनली हम क्या करेंगे, हम लोग और सब चीज़ होने के बाद हम जनरेट पे क्लिक करेंगे, एंड जैसे जनरेट पे क्लिक करेंगे तो ये पूछेगा एक्चुअली कहाँ पे डाउनलोड करना है। अगर आप यूज़ कर रहे हो ब्रेव, अगर आप क्रोम यूज़ कर रहे हो तो ये सब नहीं पूछेगा, डायरेक्टली वो डाउनलोड्स में डाउनलोड कर देगा। तो मैं डेस्कटॉप पे जाऊँगा, वाई टी एलियास के अंदर जाऊँगा और यहाँ पे सेव कर दूंगा।
तो हमारे पास एस सी एम, ये देखिए हमारे पास एस सी एम नाम से एक फोल्डर आ चुका है, एक जिप फाइल आ चुकी है, नॉट फोल्डर। राइट क्लिक करेंगे, इसको एक्सट्रैक्ट कर लेंगे एंड ये थोड़ा सा टाइम लेगा और आप देखोगे अब जिप फाइल को हटा सकते हैं, मैंने हटा दिया। एंड हमारे पास यहाँ पे आप देखोगे तो ये देखिए S C M two point O नाम से एक पूरा प्रोजेक्ट आ चुका है। इसके अंदर देखोगे तो फाइल से भी, फाइल्स भी हमारे पास हैं। ये एस आर सी फाइल है, पॉम डॉट एक्सएमएल फाइल है एंड बाकी जो चीज़ें हैं वो हैं हमारे पास। तो परफेक्ट है, अभी तक तो हम लोग एकदम सही रास्ते पे हैं, रास्ते पे रास्ते पे हैं। नेक्स्ट, अब हम इस प्रोजेक्ट के अंदर छेड़छाड़ करने के लिए, इस प्रोजेक्ट के अंदर कोड लिखने के लिए हमें क्या करना होगा, हमें इसको किसी आईडी के अंदर ओपन करना होगा। तो हमारे पास कई सारे ऑप्शंस हैं, बताता हूँ, ठीक है। आईडी पे काम करने के लिए हमारे पास कई सारे ऑप्शंस हैं। देखिए इसके नीचे डालते हैं हम लोग आईडी में हम लोग क्या कर सकते हैं, आईडी में हेडिंग टू लेते हैं यार, हेडिंग टू ले लो। आईडी में हम लोग यूज़ कर सकते हैं IntelliJ, एंड IntelliJ में आप कम्युनिटी वर्जन यूज़ कर सकते हो। Community version is basically free होता है, तो आप फ्री यूज़ कर सकते हो। हमारे पास कम्युनिटी वर्जन है, आप फ्री यूज़ कर सकते हो। इफ यू वांट तो आप अल्टीमेट वर्जन भी यूज़ कर सकते हो, अगर आपके पास सब्सक्रिप्शन है तो। अल्टीमेट, अल्टीमेट बहुत सारे लोग के पास ऑलरेडी सब्सक्रिप्शन है तो टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, फिर तो आप डायरेक्टली ओपन करिए एंड अल्टीमेट से बढ़िया कुछ भी नहीं है। अगर आप जुगाड़ो विद्या यूज़ करना चाह रहे हो तो आप क्या कर सकते हो, आप सब्सक्रिप्शन ले भी सकते हो एंड या फिर क्रैक कर सकते हो। एंड क्रैक करना मैं यहाँ नहीं बताऊंगा क्योंकि समझ सकते हो ना, तो अलग बात है, बट आप समझ सकते हो चीज़। नेक्स्ट काम करते हैं, इसको हम लोग क्या करते हैं, आईडीज कर देते हैं एंड यहाँ पे हम लोग पेस्ट कर लेते हैं वो। एंड ठीक है, तो एक काम करते हैं वन, ठीक है, अब सही है। इन दोनों में कोई यूज़ कर सकते हो, बट गाइस मैं रिकमेंड करूंगा कि आप फ्री वर्जन यूज़ करिए। ऑब्वियसली बात है, अगर अल्टीमेट वर्जन आपके पास होता भी नहीं, बट अगर आप कॉलेज वॉलेज में हो तो फ्री वर्जन आप यूज़ कर लो। एक चीज़ और बता दूं, अगर आप एजुकेशनल पर्पस के लिए एक्टिवेट करना चाह रहे हो तो एक्टिवेट एक्टिवेट कर सकते हो कम्युनिटी वर्जन भी एजुकेशनल पर्पस से। नेक्स्ट आपके पास ऑप्शन है STS का, यूज़ कर सकते हो। STS फ्री है, इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं। एंड हम लोगों ने बहुत बार STS को यूज़ किया। एंड आप VSCode भी को भी यूज़ कर सकते हो। इन इनमें से कोई भी आईडी यूज़ कर सकते हो, इवन आप नेटबीन्स भी यूज़ कर सकते हो। नेटबीन्स सबका तरीका एक ही है गाइस, मैं एक दो बता देता हूँ कैसे करना है। मैं ऑफिशियली यूज़ करूँगा VSCode, क्योंकि VSCode के लिए मैं बहुत VSCode को मैं बहुत सारी चीज़ के लिए यूज़ करता हूँ। तो मैं जावा के लिए भी इस बार VSCode को यूज़ करूँगा। एंड VSCode के अंदर बहुत सारे फीचर हमें मिल जाएंगे। मैं बताता हूँ क्या दिक्कत, अगर मैं IntelliJ कम्युनिटी वर्जन यूज़ करता हूँ तो वहाँ पे HTML का हमें सपोर्ट नहीं मिलेगा, क्योंकि हमारा वेब प्रोजेक्ट है, तो वहाँ पे HTML के लिए भाई हमें सपोर्ट चाहिए। हमें बहुत सारी डिजाइनिंग लिखनी, बहुत सारा HTML कोड लिखना है, बहुत सारा CSS लिखना है, बहुत सारी डिजाइनिंग करनी है। तो अगर हमें HTML का कोड सपोर्ट नहीं मिलेगा तो फिर हम कैसे करेंगे भाई। और अल्टीमेट वर्जन हमारे पास है नहीं, क्योंकि हमें सिखाना है, हमारे पास है तो बट हमें सिखाना है, बहुत सारे लोग आपके आपके पास नहीं होगा, तो आपको तो फ्री वर्जन यूज़ करना होगा, समझ पा रहे हो। अल्टीमेट वर्जन तो यूज़ करना नहीं होगा, तो या तो हम अल्टीमेट वर्जन यूज़ करें, बट मैं मान रहा हूँ कि हमारे पास अल्टीमेट वर्जन नहीं है, हमारे पास फ्री वर्जन है। लेकिन फ्री वर्जन में हमें HTML CSS का सपोर्ट इतना अच्छा नहीं मिलेगा। STS में भी वही है कि हमारे पास जावा का सपोर्ट तो बढ़िया है, but HTML CSS का इतना बढ़िया सपोर्ट नहीं मिलेगा हमें वहाँ पे, क्योंकि इक्लिप्स बेस आईडी है। VSCode के अंदर हमें HTML CSS का भी सपोर्ट मिलेगा अच्छा सा, एंड साथ ही साथ में हमें जावा का भी सपोर्ट अच्छा मिलेगा, तो हम VSCode use करेंगे। और थोड़ा सा मॉडर्न लुक एंड फील है, VSCode में हम लोग बहुत ज़्यादा काम करते हैं तो हमें चीज़ें पता भी है भाई कैसे करना है। नेटबीन्स भी आप यूज़ कर सकते हो, टोटली डिपेंड करता है। तो मुझे कुछ भी नहीं करना, आपको भी कुछ नहीं करना। अगर आप सोच रहे हो कि मुझे कुछ नहीं करना, आपको कुछ करना पड़े, करना पड़ेगा, नहीं। बस जो आपका प्रोजेक्ट है ना गाइस, ये वाला प्रोजेक्ट, इसको ओपन करना है। अगर आपके पास IntelliJ है तो मैं दिखा देता हूँ, आपके पास IntelliJ है, हम कम्युनिटी वर्जन, ये रहा IntelliJ। सिंपली आपको ओपन पे क्लिक करना है एंड अपने फोल्डर के अंदर जाना है, SCM पे क्लिक करना है एंड SCM2.0 को सेलेक्ट कर लेना है। ट्रस्ट कर दीजिए एंड आपका प्रोजेक्ट यहाँ पे ओपन हो जाएगा। थोड़ा सा टाइम लेगा, आप देख सकते हो, थोड़ा सा टाइम लेगा, ये प्रोजेक्ट को ओपन कर देगा। ये देखिए प्रोजेक्ट आपका ओपन है, अभी रन मत करिएगा, थोड़ा सा ये देखिए नीचे ये थोड़ा सा बिल्ड वगैरह करेगा तो बिल्ड उसको करने दीजिएगा, कंप्लीट हो जाने दीजिए, ठीक है। इस तरफ तो राइट बॉटम पे ये थोड़ा सा बिल्ड करेगा तो बिल्ड उसको करने दीजिएगा, देन आप अपने प्रोजेक्ट को टच करिएगा। अगर हम देखें स्ट्रक्चर की बात करें तो हमारे पास एसआरसी है, देन मेन है, मेन को ओपन करेंगे तो हमारे पास जावा है, रिसोर्सेस है। जावा को ओपन करेंगे तो जावा के हमारे फोल्डर्स दिखेंगे। ये एप्लीकेशन है, अगर हम इसको ओपन करते हैं तो आप देखोगे ये हमारा मेन एप्लीकेशन है, दिख गया मेन एप्लीकेशन। एंड ये मेन एप्लीकेशन हम जैसे रन करेंगे हमारा प्रोजेक्ट अप एंड रनिंग हो जाएगा। तो हम जितने भी जावा का कोड लिखेंगे पैकेज बना के यहीं पे लिखेंगे, यहाँ पैकेज बनाएंगे लिखेंगे, पैकेज बनाएंगे लिखेंगे। अगर हमें कुछ एक्स्ट्रा चीज़ चाहिए होगी, जैसे फॉर एग्जांपल अगर हमें कोई इमेज रखनी है या फॉर एग्जांपल हमें कोई फाइल रखनी है, हमें HTML रखना, CSS रखना, वो सब चीज़ कहाँ रखेंगे? वो सब चीज़ हम रिसोर्सेज फोल्डर में रखेंगे। तो हम इसको ओपन करेंगे तो आप देखोगे हमें एक स्टैटिक फोल्डर दिख रहा है। स्टैटिक के अंदर हम स्टैटिक चीज़ रखेंगे, किसी कोई इमेज हो गई, HTML हो गया, CSS हो गया, जावास्क्रिप्ट हो गया, वो सब चीज़ हम इसके अंदर रखेंगे। टेम्पलेट्स के अंदर हमारे वो सारे टेम्पलेट आएंगे जो हमें रेंडर करने, वो HTML जो मैं आपको दिखा रहा था, टेम्पलेट इज बेसिकली HTML जो हमें डायनेमिकली रेंडर करना है। ये वाला HTML, ये वाला पे, ये वाला आप देख पा रहे हो। तो ये चीज़ हमें किस में अंदर रखनी है, ये चीज़ हमें रखनी है अपने टेम्पलेट्स के अंदर। और सबसे इंपॉर्टेंट फाइल है एप्लीकेशन प्रॉपर्टीज फाइल। ये एक्चुअली इसके अंदर हम रखेंगे कॉन्फ़िगरेशन, भाई डेटाबेस की कॉन्फ़िगरेशन, डेटाबेस का यूजर नेम, पासवर्ड, हमारा जो सर्वर चल रहा है उसका पोर्ट नंबर, और हम मेल एपीआई की चीज़ें यूज़ करेंगे तो मेल एपीआई की कॉन्फ़िगरेशन इसके अंदर रखेंगे, mail SMTP server, user name, port, password, ये सब चीज़ हम यहाँ पे रखेंगे। तो ये बेसिकली कॉन्फ़िगरेशन फाइल होती है। बाकी आपको अगर कोई डिपेंडेंसी ऐड करनी है तो हमारे लिए इंपॉर्टेंट फाइल है pom.xml, ओपन करेंगे। यहाँ पे वो सारी जो आपने dependencies ऐड की थी वो सब हमें यहाँ पे मिल जाएंगी। देखिए Spring Boot starter data JPA, ठीक है, Spring Boot starter Thymeleaf, Spring Boot starter validator validation, Spring Boot starter web, Spring Boot dev tools, सब चीज़ मिल जाएगा। स्प्रिंग माइस्क्यूएल कनेक्टर, सब चीज़ यहाँ पे मिल जाएगा। इफ यू वांट, अगर आपको कुछ ऐड करना है तो आप यहाँ पे ऐड भी कर सकते हो, इस dependencies आके ऐड कर दो, नेट से कॉपी करो, dependencies यहाँ पे ऐड कर दो, दैट्स इट.
उसके बाद आपको यहाँ पे आना है एंड प्रोजेक्ट को रीलोड कर लेना है। अभी प्रोजेक्ट रन नहीं करेंगे, पता क्यों? क्योंकि हम लोग ने डेटाबेस की डिपेंडेंसी यहाँ पे डाल रखी है, spring boot starter data data JPA. तो हमें यहाँ डेटाबेस की कॉन्फ़िगरेशन करनी होगी तभी प्रोजेक्ट चलेगा, अदरवाइज अगर आप अपने, अपने एप्लीकेशन को रन करोगे सो एरर आ जाएगी। देखिए मैंने प्रोजेक्ट को रन कर दिया एंड एरर आ गई, क्योंकि spring boot ऑटो कॉन्फ़िगरेशन सब चीज़ करता है, सब चीज़। अब दिक्कत ये होगी गाइस कि जैसे मैंने अपने प्रोजेक्ट को रन किया, इसने डेटाबेस को कॉन्फ़िगर करने की कोशिश की, क्योंकि आपने डिपेंडेंसी ऐड कर रखी है डेटाबेस की, और डेटाबेस कॉन्फ़िगरेशन ऐड करने की वजह से ऑटो कॉन्फ़िगरेशन ट्रिगर हुआ, लेकिन हमने जो रिक्वायर्ड प्रॉपर्टीज थी वो नहीं डाली। भाई डेटाबेस का यूजर नेम नहीं डाल रखा है, पासवर्ड नहीं डाल रखा है, तो उसने एरर दे दिया कि भाई हमें ये सब चीज़ चाहिए, ये देखिए यूआरएल चाहिए, ये सब चीज़ चाहिए। तो अभी हम डालेंगे फिर स्टार्ट करेंगे। तो ये IntelliJ है। अब यहीं से हम प्रोजेक्ट बनाएंगे, न्यू पे चलेंगे एंड क्लास बना लेंगे, क्लास बनाते जाएंगे। कोई एचटीएमएल फाइल बनानी तो यहाँ पे जाएंगे, राइट क्लिक करेंगे, एचटीएमएल फाइल बना लेंगे, ठीक है, सब चीज़ कर लेंगे। स्टैटिक फाइल पे जाएंगे, यहाँ बना लेंगे। तो IntelliJ में इस तरह से यूज़ करेंगे। बस प्रोजेक्ट, प्रोजेक्ट को रन करने के लिए सिंपली हम रन बटन पे क्लिक करेंगे, हमारा प्रोजेक्ट रन हो जाएगा। अगर आपको VSCode में यही प्रोजेक्ट चलाना था तो हम क्या करेंगे, VSCode open कर लेंगे भाई, VSCode download कर लीजिए एंड VSCode open कर लीजिए। इतना तो मुझे लग रहा है कर ही लोगे सब लोग। तो let's open VSCode and ये हमारा पुराना प्रोजेक्ट ओपन है। हम लोग क्या करेंगे, इसको बंद कर दो यार, ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। हम फाइल पे चलते हैं, एक नई विंडो ओपन कर लेते हैं, यस, एंड पुरानी विंडो को हम क्लोज कर देते हैं, यस। तो ये हमारा VSCode है एंड VSCode है तो आपको टेंशन नहीं लेना इसमें भी। हम क्या करेंगे, सबसे पहले हमें एक्सटेंशन डाउनलोड करना होगा। हम इस एक्सटेंशन पे क्लिक करेंगे एंड यहाँ पे हम डाउनलोड करेंगे, जावा लिखेंगे। जावा लिखेंगे तो आपको यहाँ पे ये देखिए एक्सटेंशन पैक फॉर जावा, इसको हम डाउनलोड कर लेंगे। Popular extension for Java development that provides Java intelligence debugging and जो भी है इसके अंदर वो सब चीज़ हमें मिल जाएगा। एक चीज़ हम और यहाँ पे आएंगे एंड यहाँ हम लोग डालेंगे spring boot and spring boot dev tools या spring boot टूल्स पे आएंगे एंड इसको भी इंस्टॉल कर लेंगे। Provide validation, validation and content assistant for spring boot and, हाँ ठीक है, इसको भी कर लेंगे। एंड इसके अंदर हमें I think हम एक ऐसे डिपेंडेंसी, एक ऐसा एक्सटेंशन चाहिए मुझे जिसके अंदर सब मिल जाए, तो हमें डैशबोर्ड भी चाहिए। हाँ तो डैशबोर्ड भी चाहिए तो हम डैशबोर्ड भी ले लेंगे। तो एक्चुअली आप ये वाला ये वाला डाउनलोड कर लीजिएगा, spring boot एक्सटेंशन पैक, जिसके अंदर हमें दो तीन ये, ये सब चीज़ मिल जाएगा। spring boot टूल्स भी मिल जाएगा एंड हमें स्प्रिंग इनिशियलाइजर जावा सपोर्ट भी मिल जाएगा, स्प्रिंग डैशबोर्ड भी मिल जाएगा। तो आप ये वाला डाउनलोड करिएगा, spring boot एक्सटेंशन पैक, तो हमें ये भी मिल जाएगा, ये भी मिल जाएगा और ये भी मिल जाएगा, तो तीनों मिल जाएंगे spring boot के लिए। That's it, और कुछ नहीं करना। तो आप दो एक्सटेंशन इंपॉर्टेंट है, Extension pack for Java and Spring Boot extension pack, Java extension pack and Spring Boot extension pack, तो ये दोनों इंपॉर्टेंट है, कर लीजिएगा डाउनलोड। उसके बाद हमको कुछ नहीं करना, हमें ओपन फोल्डर पे जाना है एंड बस डेस्कटॉप पे जाना है, अपने प्रोजेक्ट के अंदर चले जाइए एंड एस सी एम अपना प्रोजेक्ट सेलेक्ट करिए एंड ओपन कर लीजिए। यू विल फाइंड, ये ट्रस्ट करने के लिए बोलेगा, मैं कहूँगा भाई मैं खुद को तो ट्रस्ट कर, ट्रस्ट करता ही हूँ, ट्रस्ट करूँगा एंड थोड़ा सा ही टाइम लेगा ओपनिंग जावा प्रोजेक्ट्स वगैरह। एंड ये कह रहा है null annotation type have been detected in project, do you want to enable null analysis. मैं कहूँगा और नल एनालिसिस तो अभी नहीं करनी है, अभी मैंने इसको डिसेबल कर दिया। तो ये हमारा प्रोजेक्ट ओपन हो गया। बट यहाँ पे कुछ चीज़ें मैं आपको बताना चाहूँगा। हमारे पास कई सारी विंडो है, ये देखिए एस सी एम, ये हमारा फोल्डर है। इसके अंदर हम देखें तो हम सोर्स भी है, मेन भी है, जावा भी है एंड हमारा एप्लीकेशन भी है, ठीक है। ओके, रिसोर्सेज है, रिसोर्सेज के अंदर हमारी एप्लीकेशन डॉट प्रॉपर्टीज फाइल है, वही चीज़ जो हमारे IntelliJ में दिख रही थी। इसके अंदर हम टेम्पलेट एच टी एम एल्स बना सकते हैं, स्टैटिक फाइल्स बना सकते हैं एंड पॉम डॉट एक्स एम एल को भी यहाँ से हम एडिट कर सकते हैं। नाउ एक बार पॉम डॉट एक्स एम एल एडिट हो जाएगी, उसके बाद बहुत सारी चीज़ें कर सकते हैं, सब चीज़ कर सकते हैं। बट हम यहाँ से हमें एक्सप्लोरर से ये जो SCM2.0 है इसको हमें छेड़ना नहीं है, हम इसको बंद कर देंगे। जब जरूरत पड़ेगी तो उसको ओपन करेंगे। जैसे हम ओपन बंद करेंगे तो हमारे पास एक ऑप्शन और दिख रहा है आउटलाइन का, उसके नीचे एक और ऑप्शन दिख रहा है जावा प्रोजेक्ट्स का। आप देखोगे यहाँ टाइमलाइन दिख रहा है एंड मेवन दिख रहा है। तो हम इस जावा प्रोजेक्ट पे क्लिक करेंगे। जैसे हम जावा प्रोजेक्ट्स पे क्लिक करेंगे हमारा जो प्रोजेक्ट है यहाँ पे दिख जाएगा। हमारे इस वर्क स्पेस में जो हमने SCM2.0 ओपन कर रखा है उस वर्क स्पेस में ये वाला प्रोजेक्ट हमारे पास जावा दिखा है, तो उसने डिटेक्ट कर लिया अपने आप से। इसको ओपन करेंगे तो आप देखोगे इक्लिप्स जैसा स्ट्रक्चर मिलेगा यहाँ पे, इक्लिप्स जैसा स्ट्रक्चर। आपके पास S R C slash main slash Java है, इसको ओपन करोगे तो हमारे पास पैकेज है कॉम डॉट एस सी एम, इसको ओपन करेंगे तो हमारे पास जावा एप्लीकेशन है। ये देखिए एक मेन क्लास है, मतलब एक एप्लीकेशन है यही, एंड ये spring boot का है, तो हम इस पर क्लिक करके आई थिंक हम लोग रन कर सकते हैं। ये देखिए रन बटन पे क्लिक करके रन कर सकते हैं। वाओ, अगर आपको कोई पैकेज बनाना है तो आप इस पर राइट क्लिक करके न्यू पे जा करके बना सकते हैं। Class, interface, enum, record, annotation, abstract class, package file. That means हम पैकेज के अंदर पैकेज बना सकते हैं। जावा के अंदर हम इस प्लस बटन पे क्लिक करके क्या क्या बनाना है यहाँ पे देखो, हम क्लास बना सकते हैं, सब चीज़ बना सकते हैं, इस प्लस पे क्लिक करेंगे। चलो भाई, मतलब जावा का कोड हम S R C slash main slash Java के अंदर करेंगे, ठीक है। अगर आपको कुछ स्टैटिक चीज़ चाहिए तो हम रिसोर्सेज के अंदर आएंगे, इसको ओपन करेंगे तो हमें वही तीन चीज़ मिल जाएगी, static, template and application dot properties. अगर हमें एप्लीकेशन डॉट प्रॉपर्टीज के अंदर ओपन करना है तो हम इस पर क्लिक करेंगे, अ, लिखना है तो इसको क्लिक करके ओपन कर लेंगे और यहाँ पे लिख देंगे। जैसे हमें पोर्ट नंबर चेंज करना है तो हम यहाँ पे स्प्रिंग डॉट, आई थिंक हमें लिखना है यहाँ पे सर्वर डॉट पोर्ट, और ये असिस्टेंट, असिस्टेंट भी देगा, तो ये बढ़िया चीज़ है। हम यहाँ पे 8081 लिख देंगे, तो अब हमारा जो सर्वर चलेगा वो 8081 पे चलेगा। नाइस। तो यहाँ पे हम अभी डीबी का कॉन्फ़िगरेशन भी करेंगे। यहाँ पे हम लोग MySQL database configurations and then email configurations, ऐसा करके हम यहाँ पे सारी प्रॉपर्टीज सेट करेंगे, फिर हम उसको यूज़ करेंगे। चलो भाई बढ़िया, ये कुछ बता रहा है, चलो अभी वो सब बाद में देखेंगे। नेक्स्ट, तो दो चीज़ हो गई, कोई एचटीएमएल बनाना है तो हम टेम्पलेट्स के अंदर आएंगे, यहाँ पे क्लिक करेंगे एंड फाइल बना लेंगे, फाइल, फाइल का नाम देंगे यहाँ पे इंडेक्स डॉट एच टी एम एल, तो ये हमारे पास एच टी एम एल फाइल बन जाएगी। आ, ये देखिए index dot H T M L file के अंदर बन गई। एंड यहाँ पे हम लोग एच टी एम एल का कोड लिख सकते हैं। चलो भाई बढ़िया, ये सब चीज़ करेंगे नेक्स्ट वीडियोस के अंदर, परेशान मत होइए। तो अगर आप ये वाला ऑप्शन यूज़ कर रहे हो तो आप ऐसे यूज़ कर सकते हो। नेक्स्ट नेक्स्ट नेक्स्ट, नीचे अगर आपको टेस्ट वेस्ट करना है तो टेस्ट वाला फोल्डर है, अभी हम टेस्ट वेस्ट कुछ कुछ चीज़ें करेंगे तो मैं बताऊंगा कैसे करना है। बाकी ये सब चीज़ टारगेट वाला फोल्डर है, जो बिल्ड होता है वो सब चीज़ें, उसको आपको छेड़ना नहीं है, इसको छूना भी नहीं है। Target slash generated source code ये सब नहीं छूना है, target slash generated test source code ये सब नहीं छूना। और ये जे आर ई की लाइब्रेरी है तो उसको भी हमें सेट नहीं, छूना नहीं है। जितनी मेवन dependencies है वो आपको यहाँ पे दिख जाएंगी, ठीक है। तो इसको भी अगर ज़रूरत है तो छूना, अदरवाइज मत छूना, बस, और कुछ भी नहीं छूना हमें, ठीक है। एक चीज़ और छूने पड़ सकता है, ये एस आर सी वगैरह वही है जो ऊपर आपने देखा, ठीक है। तो ये, ये एस आर सी ये सब चीज़ें वही है, तो इधर ये चीज़ नहीं छूनी आपको। ये एस आर सी मेन जावा के अंदर जावा के कोड लिखने हैं, एस आर सी मेन रिसोर्सेज के अंदर हमारे रिसोर्सेज लिखने हैं। अगर इनकेस पड़ी ज़रूरत तो पॉम डॉट एक्सएमएल को हम लोग ओपन करेंगे एंड यहाँ पे हम लोग चेंजेस करेंगे, ठीक है। हम लोग चेंजेस करेंगे यहाँ पे। अगर इन केस if required, अगर ज़रूरत है कुछ डिपेंडेंसी ऐड करने के लिए तो करेंगे, अदरवाइज हम नहीं करेंगे, बस ये ठीक है। अब हम प्रोजेक्ट को रन कैसे करेंगे, इसमें, इसमें प्रोजेक्ट को रन कैसे करेंगे, देखिए इसमें प्रोजेक्ट को रन करने के लिए कुछ नहीं करना है आपको, अपने प्रोजेक्ट पे राइट क्लिक करना है और यहाँ पे एक रन बटन दिख रही है, बस रन बटन, रन बटन पे जैसे क्लिक करोगे आपका प्रोजेक्ट रन हो जाएगा, आपके प्रोजेक्ट का मेन एप्लीकेशन रन हो जाएगा। ये देखिए, बट इसमें भी वही एरर आई गाइस, वही एरर आई, मतलब अब इसमें भी हमने अभी देखो डेटाबेस की कॉन्फ़िगरेशन नहीं डाली है तो इसलिए एरर आई, तो इसको भी हम छोड़ देंगे अभी। अगर चल जाता तब तो भाई हम एप्लीकेशन को ओपन कर लेते ब्राउजर से, हमारा काम हो जाता, ठीक है। इन केस आपको कुछ और अपने जावा प्रोजेक्ट से रिलेटेड करना है तो यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शंस हैं। जैसे फॉर एग्जांपल अगर हम इस पर राइट क्लिक करते हैं तो यहाँ पे देखो reveal in explorer, copy path, copy relative path, build, rebuild all, rebuild project, run, Maven reload कर सकते हैं। अगर आपने कोई डिपेंडेंसी ऐड की तो आपको मेवन रीलोड की जरूरत है तो अपने प्रोजेक्ट पर राइट क्लिक करिए और मेवन यहाँ पे रीलोड प्रोजेक्ट पे क्लिक कर दिए तो डिपेंडेंसी सारे रीलोड हो जाएंगे। एंड बहुत सारी चीज़ें, ओपन पॉम फाइल क्लिक करके आप पॉम फाइल ओपन कर सकते हो यहाँ से भी directly, and run Maven command, यहाँ पे मेवन कमांड भी आप रन कर सकते हो। क्या करना है भाई, क्लीन करना है, वैलिडेट, कंपाइल, सब चीज़ कर सकते हो। तो बहुत तगड़ा है भाई, VSCode भी अब जावा का सपोर्ट बहुत तगड़ा दे रहा है। दैट्स इट, इतना ही काम तो करना है। VSCode use करने का फायदा गाइस यही है कि इसके अंदर हमें एचटीएमएल के इंटेलिजेंस और टेलविंड सीएसएस के इंटेलिजेंस बहुत तगड़े तरीके से मिलेंगे। उसको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा कैसे हम लोग अपने प्रोजेक्ट के अंदर टेलविंड को यूज़ करेंगे, ठीक है।
और इंटेलिजेंस कैसे सेट करेंगे वो सब चीज़ मैं आपको बताऊंगा, तो आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। ये हो गया बस। अब इसमें से आप IntelliJ यूज़ करो चाहे यूज़ करो, एक ही चीज़ है, आईडी डजेंट मैटर। मैटर करती हैं आपकी प्रोडक्टिविटी को बढ़ाने के लिए, बट फिलहाल आप जिस चीज़ को सीख रहे हो उसको सीखो, आईडीज पे टेंशन मत लो। आप IntelliJ यूज़ करो, VSCode use करो, कुछ भी यूज़ करो, कोई फर्क नहीं पड़ता। नेक्स्ट, अगर हमें STS यूज़ करना तो हमें क्या करना है, हम, अ, इसको बंद कर देते हैं, I don't want this, इसको अभी के लिए बंद कर देते हैं। हमने दोनों बता दिया, IntelliJ and VSCode. Next हम लोग आते हैं, हमारे पास I think STS नहीं है, STS है तो STS को ओपन करेंगे। अ, क्या कह रहा है, can't be open, why, why this can't be open, why this can't be open. Okay let's try it. हम देखते हैं डाउनलोड्स में कहीं हमारे पास STS है क्या। STS कोई नहीं, कोई नहीं। If you can't open this तो हम लोग क्या करते हैं, हम्म, STS को डाउनलोड करके मैं दिखाता हूँ आपको, ठीक है। STS Spring Tool Suite and I don't want VSCode, मुझे चाहिए Spring Tool Suite for Eclipse. And हम लोग यूज़ करेंगे अपना मैक ओएस। तो मैक ओएस मैं क्या करता हूँ, मैक ओएस हमारे पास I think हमारे पास ये वाला सेटअप चलेगा क्या? हम्म, एक बार ये वाला डाउनलोड करते हैं। आई डोंट थिंक ये वाला चलेगा। एक बार हम लोग ये वाला डाउनलोड करते हैं आर्म सिक्सटी फोर, ठीक है। एक बार ये वाला हम लोग डाउनलोड करेंगे एंड रन करके देखेंगे। तो जब ये डाउनलोड हो जाता है उसके बाद मैं रन करके आपसे मिलता हूँ एंड ये भी बताता हूँ कि एक्चुअली कैसे हम लोग STS के अंदर काम करेंगे। सेम है, प्रोजेक्ट को ओपन करेंगे, दैट्स इट. हमको फिर से वहाँ से जैसे हमें VSCode के अंदर फाइल्स मिली थी S R C slash main slash Java, इसमें भी S R C slash main slash resources, ये दोनों फोल्डर्स मिल जाएंगे, हमें पॉम डॉट मिल जाएगा, सब चीज़ मिल जाएगा। देन हम वहाँ पे डायरेक्टली काम कर सकते हैं। सो भाई इसको हो जाने देते हैं, फिर मैं बताता हूँ आपको कैसे करना है। तो यार हमारा यहाँ पे STS डाउनलोड हो चुका है। सिंपली हम क्या करेंगे, राइट क्लिक करके हम इसको ओपन कर लेंगे एंड क्योंकि हम मैक यूज़ कर रहे हैं तो हम सिंपली इसको हम ड्रैग करके ड्रॉप कर देंगे एप्लीकेशन के अंदर एंड हम रिप्लेस कर देंगे, हमारे, हमारे पास ऑलरेडी है। तो आप क्या करिए, विंडोज़ है तो आप राइट क्लिक करके चला दीजिएगा, एक्सट्रैक्ट हो जाएगी जार फाइल एंड बस जार फाइल जो एक्सट्रैक्ट होगी फोल्डर मिलेगा, उस फोल्डर को ओपन करिएगा, उसके अंदर जाइएगा और अपनी ई एक्स ई फाइल एग्जीक्यूट कर दीजिएगा, एज सिंपल एज दैट. कोई दिक्कत आती तो आप कमेंट सेक्शन में बताइएगा। ओके, उसके बाद हमारा ये जो है ना एप्लीकेशन वो हमारे यहाँ पे आ चुका होगा। हम STS सर्च करेंगे तो आप देखोगे, ये देखिए, एंड अगर आ चुका होगा तो हम लोग इसको ओपन कर सकते हैं एंड ओपन करेंगे तो आपका STS ओपन हो जाएगा कुछ ऐसे। ये देखिए, ये आपसे वर्क स्पेस पूछा है तो मैं डिफॉल्ट वर्क स्पेस लॉन्च कर दूंगा। डिफॉल्ट वर्क स्पेस पे ये देखिए आपका यहाँ पे प्रोजेक्ट कुछ ऐसा लॉन्च हो जाएगा। ये देखिए प्रोजेक्ट नहीं, आपका आईडी लॉन्च हो गया। अब एक बार आईडी लॉन्च हो गया तो हम क्या कर सकते हैं, हम फाइल पे जा सकते हैं एंड हम लोग ओपन कर सकते हैं। ओपन फाइल नहीं, हम क्या करेंगे, हम प्रोजेक्ट को इंपोर्ट करते हैं क्या, चलो इंपोर्ट कर लेते हैं। और हमारे पास ये नॉर्मल मेवन का प्रोजेक्ट है, spring boot का जो प्रोजेक्ट, प्रोजेक्ट है वो मेवन का ही तो है। टाइप याद करो, हमने स्टार्टिंग में वंस अपॉन अ टाइम हमने मेवन चूज किया था <laughs> ठीक है। तो हमारे पास एग्जिस्टिंग मेवन प्रोजेक्ट है। नेक्स्ट करेंगे एंड ब्राउज करेंगे। ब्राउज में हम लोग अपना फोल्डर चूज कर लेंगे एस सी एम वाला।
एस आर सी की parent directory S C M two point open कर लेंगे एंड इसने डिटेक्ट कर लिया form dot pom dot XML को, तो बढ़िया है भाई, एंड देन फिनिश कर देंगे। ये थोड़ा सा टाइम लेगा, ये भी कुछ बिल्ड करेगा इधर, अगर आपको नहीं दिख रहा तो मैं बता दूं, इस तरफ हल्का सा यहाँ पे अगर ये कुछ बिल्ड करता है तो उसको बिल्ड होना हो जाने दीजिए प्रॉपर तगड़े से। जब बिल्ड हो जाएगा तब आप अपने प्रोजेक्ट को टच करिएगा एंड प्रोजेक्ट आपको कुछ यहाँ दिख रहा है। अभी मैंने फॉन्ट वॉन्ट बढ़ाया नहीं तो छोटा दिख रहा होगा, बट आई थिंक इतना समझ लो। इसको ओपन करेंगे, अपने प्रोजेक्ट को यहाँ से डबल क्लिक करके ओपन कर सकते हैं, बट अभी आई थिंक कुछ कर रहा है क्या, ओपन क्यों नहीं हो रहा? हाँ ठीक है, तो ओपन कर लेंगे एंड जब हम ओपन करेंगे तो यहाँ हमें वही सारी चीज़ें दिखेंगी जो हमें VSCode के अंदर दिखा दिखा है, तो हमें कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है। हम यहाँ पे S R C slash main slash Java है, इसके अंदर हम ओपन करेंगे तो हमारे पास पैकेज दिखेगा com dot S C M, open करेंगे तो हमारा एप्लीकेशन दिखेगा, ये देखिए, ठीक है, मेन क्लास जिसके अंदर मेन मेथड है, इस क्लास को रन करेंगे हमारा एप्लीकेशन रन हो जाएगा। तो अगर मुझे कुछ क्लास बनानी है, पैकेज बनाना, तो हम इस पर राइट क्लिक करेंगे, न्यू पे जाएंगे एंड पैकेज बना लेंगे, क्लास बनाना है क्लास बना लेंगे, जो भी बनाना बना लेंगे। बस ये चीज़ याद रखिएगा, हम इसी पैकेज के अंदर काम करेंगे, इसके बाहर नहीं काम करेंगे। तो हम अपने पैकेज पर राइट क्लिक करेंगे, यहाँ पे जो भी बनाना है क्रिएट कर लेंगे। कुछ जावा क्लास बनानी है, मतलब जावा से रिलेटेड ही चीज़, Source Code के अंदर जावा ही रखेंगे, मतलब S R C slash main slash Java के अंदर जावा ही रखेंगे। कुछ एक्स्ट्रा रखना है तो हम रिसोर्सेज को ओपन करेंगे एंड यहाँ पे हमें एप्लीकेशन डॉट प्रॉपर्टीज मिलेगी। याद करिए हम लोगों ने VSCode से लिखा था, वो यहाँ पे भी लिखा है। अगर हमें कोई एचटीएमएल वगैरह बनाना है तो टेम्पलेट्स के अंदर जाएंगे एंड इंडेक्स डॉट एचटीएमएल यहाँ पे बना लेंगे, ठीक है। सपोज हमें एचटीएमएल, तो यहाँ पे हमें भैया वो हमें नहीं मिलेगा वो सब जो हमें VSCode के अंदर आ, हमें नहीं मिलेगा, जो ऑटो सजेशन मिलता है एंड जो अपने आप से कोड जनरेट हो जाता है, ये सब चीज़ नहीं मिलेगा। तो हमें VSCode HTML बनाना है तो VSCode थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है इस केस में। तो एचटीएमएल का सपोर्ट हमें VSCode में सबसे बढ़िया मिलेगा, इसीलिए हम लोग VSCode use करेंगे। तो हमारे पास ये चीज़ हो गई, कोई स्टैटिक फाइल है, एचटीएमएल रखना है, ये सॉरी सीएसएस रखना है, जावास्क्रिप्ट रखनी है, कोई इमेज रखनी है, वो सब हम यहाँ रखेंगे। एचटीएमएल तो भाई इसमें रख ही रहते हैं, ठीक है बस। एंड इससे हमें कोई मतलब नहीं टेस्ट से, जब हम टेस्ट से रिलेटेड कुछ टेस्ट केसेस लिखेंगे तब हम इसको यूज़ करेंगे। एंड ये जे आर ई की लाइब्रेरी है जो हम लोग यूज़ करें Java twenty one. And then finally Maven की डिपेंडेंसी है, अगर देखना है तो ज़रूरत पड़ेगी देखेंगे। ये सब वही चीज़ है जो ऊपर हमने एक्सेस किया है, वही चीज़ है। इस इन दोनों फोल्डर को छेड़ने की ज़रूरत नहीं है, ये डायरेक्टली जनरेट होंगे यहाँ से। हम इसमें लिखेंगे, इसमें लिखेंगे तो इसके अंदर कोड अपने आप आता रहेगा। एक इंपॉर्टेंट फाइल और बच गई पॉम डॉट एक्सएमएल, इसके अंदर dependencies होती हैं, डबल क्लिक करके आप ओपन करोगे तो वही सारी dependencies यहाँ पे दिखेंगी। तो आप यहाँ से भी चेंज कर सकते हो। एंड चेंज करने के बाद आप प्रोजेक्ट पर राइट क्लिक करके मेवन पे जा करके एंड इसको आप अपडेट कर सकते हो। मेवन अपडेट होगा कहीं, ये रहा मेवन अपडेट करके अपनी dependencies को अपडेट कर सकते हो बस। तो एग्जैक्टली सेम ऐसे इसमें करेंगे। अब आपको क्या करना है, बस कोड लिखना है। अगर मान लो आप इक्लिप्स यूज़ कर रहे हो या मान लो आप STS यूज़ कर रहे हो, मैं VSCode use कर रहा हूँ, तो आपको टेंशन नहीं लेना। जैसे मैं क्लास बनाऊंगा तो आप यहाँ पे क्लास बना लीजिएगा, अगर मैं एचटीएमएल बनाता हूँ तो आप यहाँ पे एचटीएमएल बना लीजिएगा।
समझ गए? अगर मैं कोई इमेज वगैरह डालता हूँ स्टैटिक में तो आप इमेज यहाँ डाल दीजिएगा। सेम आप IntelliJ में यूज़ करिएगा, IntelliJ में भी कंफ्यूज मत होइएगा, ठीक है। बस फॉर्मेट एक्सएमएल में कोई चेंजेस करता हूँ तो यहाँ पे आके एक्सएमएल में चेंज करके रिलोड कर लीजिए। बस ये कमेंट मत करिएगा कि सर मैं ये आईडी यूज़ कर रहा हूँ, ये आईडी यूज़ कर रहा हूँ। आईडी नहीं, जो कॉन्सेप्ट आप सीख रहे हो उस पर आप काम करिए। ओके, सो नेक्स्ट VIDEO के अंदर हम लोग डेटाबेस सेटअप करते हैं, साथ ही साथ में हम लोग फ्रंट एंड यूआई के लिए सेटअप करते हैं टेलविंड। टेलविंड का मैं एक अलग VIDEO बनाऊंगा क्योंकि यार इंपॉर्टेंट है टेलविंड, एंड उसमें थोड़ा सा हम लोग देखेंगे कैसे हमें यूज़ करना है, कैसे हम अ, अपने सीएसएस को जनरेट करेंगे, आउटपुट फाइल को जनरेट करेंगे, कैसे हम वॉच करेंगे कि भाई जैसे हम कोड लिखते जाएं और हमारा काम होता जाए, और कैसे हम एक्चुअली अपने इंटेलिजेंस को चला सकते हैं VSCode के अंदर। तो इस VIDEO के अंदर सेटअप कैसे करना है project तीनों में मैंने बता दिया। नेक्स्ट VIDEO के अंदर हम लोग सेटअप करते हैं डेटाबेस, उसके बाद हम लोग सेटअप करते हैं एक्चुअली ये, या हम एक ही में कर देंगे दोनों। मैं टाइम स्टैम्प दे दूंगा एंड टाइम स्टैम्प से आप उसको एक्सेस कर लीजिएगा। ओके, चलो भाई मिलते हैं नेक्स्ट VIDEO के अंदर, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए। और हाँ यार, अभी तक प्लेलिस्ट नहीं एक्सेस की तो प्लेलिस्ट जरूर से एक्सेस कर लीजिएगा। लिंक एक दो VIDEO तीन VIDEO जैसे ही आगे बढ़ेंगी आप सपोर्ट करिएगा भाई। अगर आपने पूरा कोर्स आप एक्सेस कर रहे हो तो कमेंट में फिर से यस यस लिख दीजिएगा। जैसे ही दो तीन VIDEO मिलेंगी और आप रिक्वेस्ट करोगे मुझसे कि सर हमें कोड और ये वाली फाइल दे दीजिए, ये वाली फाइल, मैं नीचे लिंक दे दूंगा, बट आपको थोड़ा सा रिक्वेस्ट करनी पड़ेगी, थोड़ा सा अटेंडेंस मारना पड़ेगा और इस सीरीज को शेयर करना पड़ेगा अपने दोस्तों के बीच में, जिससे कि थोड़ा सा मोटिवेशन हमें भी मिले। चलो भाई मिलते हैं नेक्स्ट VIDEO, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए। जय हिंद, जय भारत, बाय बाय।